जय हिंद। इस वीडियो में हम बात करेंगे Yamini investment कंपनी के बारे में। देखिए, Yamini investment एक फाइनेंस सेक्टर की छोटी सी कंपनी है, लेकिन शानदार कंपनी है। दिक्कत यह है कि पिछले कुछ समय से इस स्टॉक में लगातार गिरावट हो रहा है। तो बेसिकली इस वीडियो में हम बात करेंगे गिरावट के पीछे की असली वजह क्या है, क्या ऐसा कुछ समय आ सकता है, इसमें कुछ सुधार हो सकता है जहां जाकर ये गिरावट ठहर जाए और जिनको नुकसान हो रहा है उनको नुकसान की भरपाई हो सके। आसान भाषा में कहें तो इस वीडियो में हम लोग इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि इस स्टॉक में हमें बने रहना है कि निकल जाना है, और नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक में, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं एकदम शुरू से। देखिए, Yamini investment जो कंपनी है, जिसमें मैंने बताया कि फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है। अब देखिए, ये एक एनबीएफसी कंपनी नहीं है, सिंपल यह कंपनी इन्वेस्टमेंट का काम करती है। अलग अलग कंपनियों में या ज़्यादातर देखेंगे तो रियल एस्टेट में इस कंपनी का पैसा लगा हुआ है, और उसके अलावा कंपनी लोन भी प्रोवाइड कराती है, और लोन पर जो कंपनी को इंटरेस्ट मिलता है उससे इस कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होता है, उससे ये कंपनी पैसा कमाती है। इस कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे तो वर्तमान में जो इसका वैल्यूएशन है छियालीस करोड़ रुपए के आसपास है, जबकि छः माह पहले देखेंगे तो छः माह पहले इस कंपनी का मार्केट कैप तकरीबन बानवे करोड़ रुपए के आसपास हुआ करता था। अब देखिए, दिक्कत क्या है कि अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस है नवासी पैसा के आसपास, और जब छः माह पहले देखेंगे तो छः माह पहले इस कंपनी का शेयर प्राइस दो ढाई रुपये के आसपास हुआ करता था। इसी साल तकरीबन मार्च अप्रैल की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन अभी देखिए शेयर प्राइस कम होकर नवासी पैसा आ गया है, तो मार्केट कैप भी कम होकर छियालीस करोड़ के आसपास आ गया है। मतलब ये हुआ कि मार्केट कैप डिपेंड करता है शेयर प्राइस पर। शेयर प्राइस बढ़ेगा तो मार्केट कैप बढ़ेगा, शेयर प्राइस कम होगा तो मार्केट कैप कम होगा। इसी वजह से कोई पेनी स्टॉक क्या होता है, शेयर प्राइस बढ़ने के साथ आगे चलकर स्मॉल कैप और लॉन्ग कैप श्रेणी की कंपनी बन जाती है। ठीक इसी तरह यदि कोई कंपनी मिड कैप श्रेणी की कंपनी है या लॉन्ग कैप श्रेणी की कंपनी है, यदि उसका शेयर प्राइस कंटिन्यू कम होता जाता है तो धीरे धीरे वह भी पेनी स्टॉक की श्रेणी में आ जाता है। यहाँ देखेंगे तो पिछले सिक्स मंथ से ये स्टॉक लगभग बयालीस परसेंट के आसपास टूट चुका है। पिछले छः माह से मैंने यहाँ कहा कि गिरावट हो रहा है, तो इसी टूटने की वजह से प्राइस कम होकर नवासी पैसा के आसपास आ गया है। पिछले एक माह में भी स्टॉक लगभग अढ़ाई परसेंट टूटा है, और अभी एक सप्ताह में देखें रिसेंट तो लगभग सवा परसेंट के आसपास ये स्टॉक टूट चुका है। यानी देख सकते हैं जैसे जैसे नज़दीक आते जा रहे हैं इसके टूटने का क्रम तेज़ी से बढ़ते जा रहा है। ये अलग बात है कि इतना स्टॉक टूटने के बाद भी कंपनी का जो पीई रेशियो है वो कम नहीं हो रहा है। पीई है दो सौ छत्तीस के आसपास, यानी कि वैसे सामान्यतः किसी स्टॉक का पीई दस से तीस के बीच में होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन पेनी स्टॉक का पीई काफ़ी हाई होता है। अब देखिए, इतना हाई जब इसका पीई रेशियो है तो यदि कोई नया व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसको अभी बचना चाहिए, उसको नुकसान हो जाएगा। और खास खासकर अभी जब इसका प्राइस लगातार गिर रहा है तो इस स्थिति में तो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए ऐसे स्टॉक में। अब देखिए, बात करते हैं कि आखिर इसका प्राइस कम क्यों हो रहा है तेज़ी से। इसके पीछे की वजह है इसका मार्च क्वार्टर का जो रिजल्ट आया था उसमें इस कंपनी का रेवेन्यू हुआ था एक करोड़ पैंसठ लाख आसपास। काफ़ी अच्छा रेवेन्यू कंपनी ने प्राप्त किया था मार्च के क्वार्टर में।
लेकिन खर्चा देखेंगे मार्च क्वार्टर में तो इसका था तीन करोड़ चौबीस लाख रुपया, यानी कि कंपनी ने जितना कमाया उससे अधिक खर्चा कर दिया। तो जाहिर सी बात है जब आप अपने औकात से अधिक खर्चा करेंगे तो आपको कर्जा बढ़ेगा, लोन बढ़ेगा। तो उसमें देखिए कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट हुआ था, जो शुद्ध इनकम कहते हैं नेट प्रॉफिट, वो प्रॉफिट कहाँ से होगा जब खर्चा अधिक था तो लॉस हो गया था। कंपनी को पंद्रह लाख रुपए का लॉस हो गया था। ये मैं नेट प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ जो टैक्स देने के बाद बचता है। अब देखिए उसके बाद आया क्वार्टर वन का रिजल्ट। आपको पता है एक साल में चार क्वार्टर के रिजल्ट आते हैं, मार्च तक क्वार्टर फोर और फिर उसके बाद जून से क्वार्टर वन का रिजल्ट आना लगता है। तो अभी जब जून क्वार्टर का रिजल्ट आया तो उसमें कंपनी को बिल्कुल रेवेन्यू प्राप्त नहीं हुआ, क्योंकि कोई सेल्स ही नहीं हुआ था। कंपनी का कमाई हुआ जीरो जीरो, लेकिन कंपनी चलाना है तो खर्चा तो होगा। तो कंपनी ने इस क्वार्टर में खर्चा किया अठारह लाख रुपया। अब देखिए कमाई बिल्कुल नहीं हुआ और खर्चा कहाँ से किया अठारह लाख रुपया, तो इसके पास जो रिजर्व पैसा था, जो कैश फ्लो होता है कंपनी को, उसमें से कंपनी ने खर्चा किया। क्योंकि कंपनी चलाना है तो खर्चा तो करना पड़ेगा, इसलिए ये हालांकि अच्छी बात नहीं कि रिजर्व का पैसा यूज़ करके कंपनी अपने कार्यों को करे। अब देखिए इसमें हमें करना क्या है कि अभी क्वार्टर टू का रिजल्ट आने वाला है, तो क्वार्टर टू का रिजल्ट आने तक आप इंतजार कीजिए। रिजल्ट अच्छा आता है और शेयर प्राइस ऊपर जाता है तब आप बने रहिएगा, नहीं प्राइस रिजल्ट अच्छा आता है, प्राइस में मूवमेंट अच्छा नहीं होता तो आप, आप निकल जाइएगा। इसमें बने रहने से कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि समय फिर ज़्यादा देना पड़ेगा। वैसे भी देखेंगे तो फंडामेंटल बहुत अच्छा नहीं है, ओके ओके है, और return on equity, return on capital zero point five के आसपास भी नहीं, मतलब एक रहता है कि पेनी स्टॉक है तो एक परसेंट के आसपास भी रहता है तो ठीक है, चल मान के चलते ठीक है, लेकिन अभी यहाँ बहुत कम है, इसलिए इसमें बने रहने से कोई फ़ायदा नहीं है। प्रमोटर्स भी धीरे धीरे इसमें से निकल रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, तो आप इसमें क्यों बने रहिएगा, आप भी समय देख के इसमें से निकल जाइए। जो मेरा सुझाव मैंने आपको बताया, यदि इससे रिलेटेड मन में कोई भी सवाल है तो comment में ज़रूर पूछिए। यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमेट अकाउंट है तो लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में Angel One का, आप वहां से जाकर Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।